हेलो एवरीवन, आज मैं एक और झटपट बनने वाली स्नैक की रेसिपी लेकर आई हूँ। सिर्फ तीन चीज़ों से अमेजिंग स्नैक बनकर तैयार होगा, जिसे खाकर हर कोई आपकी तारीफ़ करेगा। चलिए फिर शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए हम लेंगे ये पनीर। पनीर को देखिए हम इस तरह स्टिक्स में कट करके यूज़ करेंगे। अब पनीर के चारों तरफ हम ये Schezwan Sauce लगा लेते हैं और इसे हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अब लेते हैं ये ब्रेड। इसे हम पहले बेलन से फ्लैट करेंगे। मैंने ब्रेड की साइड्स को कट नहीं किया है, लेकिन अगर आप चाहो तो आप इन्हें कट करके यूज़ कर सकते हो। ब्रेड के ऊपर रखेंगे ये Cheese Slice. अब इसके एक साइड पर हम ये पनीर स्टिक्स को रखकर इसे हम टाइटली रोल कर लेंगे। ब्रेड की एंड पर थोड़ा सा पानी लगा लेते हैं ताकि ये जो ब्रेड है वो अच्छे से सील हो जाए। अब इसे हम इक्वल साइज में कट कर लेते हैं। स्क्यूबर लेंगे, इसमें हम ब्रेड पनीर के पीसेस को इस तरह देखिए सेट कर लेंगे। अब मैं आपको एक और बनाकर दिखाती हूँ। ब्रेड को फ्लैट करके Cheese Slice रखेंगे, एक साइड पर पनीर स्टिक रखकर इसे हम रोल कर लेंगे। अब कट करके इन पीसेस को हम स्क्यूबर में सेट कर लेते हैं। तो इस तरह हमें सारी स्टिक्स को तैयार करना है। ये देखिए मैंने सारी स्टिक्स रेडी कर ली हैं। चलिए अब इन्हें हम सेकेंगे। पैन में डाल देते हैं बटर। बटर के गर्म होते ही इसके ऊपर डालेंगे ये Pizza Seasoning. अब ब्रेड स्टिक्स को हम पैन में डालकर अलट पलट कर हम चारों तरफ से इसे सेकेंगे। तो ये देखिए कितने बढ़िया से क्रिस्प हो चुके हैं, देखने में भी कितने सुंदर लग रहे हैं ये। चलिए सर्व कर लेते हैं इन्हें। इसके ऊपर मैं ये टमाटो सॉस डाल रही हूँ। बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये। और देखा आपने कितनी जल्दी बनकर ये तैयार हुए हैं। बच्चों का तो ये फेवरेट होने वाला है। तो कैसी लगी आपको ये अमेजिंग सी रेसिपी? अगर आपको ये पसंद आई है तो आप इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए कीप the flame on.